अपनी पाठी दुवारा पूरे देश्वासियों को व्यखास कर कमजोर वर्गों के लोगों को ये अवगत कराना चाहती हूँ कि इसमें कोई संदे नहीं है कि केंदर में सत्ता वे विपक्ष दुवारा अब संसक के अंदर वे बाहर भी सविधान की कापी दिखाने की होड में ये लोग सभी एकी थैली के चट्टे बट्टे लग रहे हैं तथा इनकी सोच भी लगभग एक जैसे ही लग रही है और इन दोनों ने अंदर अंदर मिलकर अब इस सविधान को काफी हद तक जातिवादी संप्रधाइक एवं पूंजीवादी सविधान बना दिया है अनेको संसोदुनों के जरिए अमेंडमेंट के जरिए इसे काफी हद तक जातिवादी संप्रधाइक एवं पूंजीवादी सविधान बना दिया है और इन दोनों की अंदरूनी मिली भगत होने की बात, यानि कि सत्ता और विपक्ष की, मैं अंदरूनी मिली भगत होने की बात इसलिए कह रही हूँ, क्योंकि इन दोनों की वे अन्य पाटियों की भी, इन दोनों की भी यानि कि कांग्रेस खास कर कांग्रेस और वीजेपी, इन दोनों की वे अन्य और पाटियों की भी जिन जिन राज्यों में सरकारे चल रही हैं, तो वे सबी राज्ये सरकारे वहां के लोगों की खास कर गरीबी, बेरोजगारी वे महंगाई आदिक को दूर करने में बुरी तरह से विफल हो गई हैं और अब उन पर से जनता का ध्यान बाटने के लिए इन दोनों की अर्था सतावे विपक्ष की अंद्रूनी मिली भगत से जबर्दस्ति सविधान बचाने का नाटक किया जा रहा है जिससे देश की जनता जरूर साबधान रहना है और अब ये लोग अपने अपने राजनितिक स्वार्थ में यानि कि सता और विपक्ष कि ये लोग अपने अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए यहां यहां इस भारते सविधान के साथ ये भारते सविधान है तो यहां इस भारते सविधान के साथ जो खिलवार कर रहे हैं ये कतई भी उचित नहीं है जबकि इन दोनों ने अर्थात सत्तावय विपक्ष ने अब तक अंदर अंदर मिलकर सविधान में इतने ज़्यादा संसोधन कर दिया, अमेंडमेंट कर दिया हैं कि अब ये बाबा साब डाक्टर भींगराब अमेडगर की मंसा वाला संता मुलक धर्म निर्पेख्ष एबं बहुजन हिताय वाला सविधान नहीं रहा है बलकि अधिकान सब ये जातिवादी संप्रदाइक एबं पूंजीवादी सविधानी बनकर रह गया है साथी अब सत्ताव विपर्ख्ष के जातिवादी मानसिक्ता के लोग अंदर-अंदर मिलकर यहां SC, ST वे OBC बर्गों का खास कर शिक्षा एबं सरकारी नोक्रियों आदी में इन्हें बाबा साब की बदोलत से मिले अरक्षन को खतम करना चाहते हैं या फिर इसे निश्प्रभावी बना के इन्हें यहां ये सभी पाटिया इसका पूरा लाब इन्हें नहीं देना चाहती हैं इसलिए अब सविधान को बचाने के नाम पर वे इसकी आड में सत्ता वे विपक्ष दुवारा जो जातिवादी संप्रदाइक एबंपूंजिवादी राजनिती की जा रही है तो उससे इन वर्गों के लोगों को कतेई भी लाब मिलने वाला नहीं है और ये बात भी सर्विधित है कि संदर में खासकर कांग्रेस वे बीजेपी एंड कंपनी के लोगों ने अंदर अंदर मिलकर यहां ती पिछडों के आरक्षन को लेकर आई मंडल कमिशन की रुपोर्ट को भी अपनी सरकारों में अपनी सरकारों में लागू नहीं होने दिया था लेकिन सरी बीपी सिंग की बनी केंदरिये सरकार में इसके लागू होने पर भी तब फिर इन दोनों पाटियों ने कांग्रेस एंड बीजेपी एंड कंपनी के लोगों ने अर्थात इन दोनों पार्टियों ने पूरे देश में इसका परदे के पीछे से काफी डटकर विरूद भी कराया था और इसको लेकर पूरे देश में जबरदस्त अंदूलन वे तोड़ फोड़ आदी भी खूब कराई गई थी ये सब किसी से छिपा नहीं है और इनी दोनों पार्टियों ने मिलकर आगे केंदर में रही कांग्रेसी सरकार के समय में फिर संसद में समाजवादी पार्टि को आगे करके वे इनकी मदद से देश में एस्टी वर्गों के सरकारी करमचारियों का पदोंती में आरक्षन को प्रभावी बनाने के लिए बीएसपी के अतिसंगर्ज के बाद लाए गए सम्बंदित संसोधन बिलको भी पास नहीं होने दिया था जो अभी भी लड़का पड़ा है यूपी में सप्पा सरकार ने तो एस्टी वे एस्टी का पदोंती में आरक्षन ही खतम कर दिया था ऐसे में सत्ता वे विपक्ष ये दोनों मिलकर सविधान को बचा नहीं रहे हैं बलकि इसकी आड़ में ये लोग केवल अपना राजनीतिक स्वार्थ सिद कर रहे हैं तैस्टा हो या विपक्ष हो और ये दोनों अर्थास्टा हो वे विपक्ष के लोग अंदर-अंदर मिलकर यो मिले वे अंदर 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 मिलकर सविधान में बाबा साब के अथक परयासों से खास कर SC, ST वे OBC बरगों को मिले आरक्षन को भी खतम करना चाहते हैं या फिर इससे निस्प्रभा भी बना देना चाहते हैं और तबी ये लोग पूरे देश में ये ही में कारण है और तबी ये लोग पूरे देश में जाती अधार पर जन गन्ना नहीं कराना चाहते हैं विपक्ष कहता रहता है लेकिन जितना उसको गंबी रोना चाहिए उतना है नहीं ये मिले वे अंदर अंदर और तबी ये लोग की ही राजनिति कर रहे हैं इस प्रकार से सत्तावे विपक्ष अंदर अंदर मिलकर आई दिन बड़ी संख्या में कर रहे संसोधनों के जरिये अमेंडमेंट्स के जरिये बाबा साब के बनाए गए समता मुलक धर्म निर्पेक्ष अबम बहुजन हिताय वाले सविधान को बद कर जो